हेलो फ्रेंड्स, और आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं मैं हमारे YouTube channel highway engineering में। और आज हम वीडियो में डिस्कस करेंगे friend B M, D B M, S D B C और बी सी के बारे में। हमारे कुछ दोस्तों ने पूछा था कि B M, D B M, S D B C और बी सी इनके कुछ बेसिक डिफरेंस क्या होते हैं, और बेसिक डिफरेंस टेक्निकल स्पेसिफिकेशन भी उन्होंने पूछे थे, तो ये कुछ जानकारी उन्होंने हमसे चाहिए थी, तो उन्हीं की रिक्वायरमेंट पर ये वीडियो आज मैं बना रहा हूँ। तो फ्रेंड बी एम जिसे हम बोलते हैं BITUMINOUS MACADEM, डी बी एम यानी कि dense bituminous macadam, S D B C semi dense bituminous concrete and B C bituminous concrete. क्या होते हैं ये आइटम्स और कैसे इनका प्लेसिंग किया जाता है, इनके बीच के बेसिक डिफरेंस क्या होते हैं, ये हम आज डिस्कस कर रहे हैं फ्रेंड। तो चलिए फ्रेंड वीडियो को ज़रूर एंड तक देखिएगा क्योंकि काफ़ी यूजफुल वीडियो है। जो भी फ्रेशर्स हैं या जो बिटुमिनस वर्क के बारे में जिनको अभी ज़्यादा नॉलेज नहीं है तो उनको ये वीडियो काफ़ी यूजफुल होगी। ओके फ्रेंड, तो वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा और हमारे टेलीग्राम पे हमें ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा, जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपके साथ शेयर कर दी है। चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं आज की वीडियो। अब बात करते हैं, जब भी हम सड़क का निर्माण करते हैं, रोड का कंस्ट्रक्शन करते हैं, तो रोड के कंस्ट्रक्शन में जो मटेरियल यूज होते हैं, मटेरियल डिफरेंट टाइप्स हम यूज करते हैं। उसमें मिट्टी भी यूज की जाती है, मोरम भी यूज की जाती है, एग्रीगेट भी यूज किया जाता है, BITUMINOUS BITUMINOUS एग्रीगेट भी यूज किया जाता है, जिसे आप एसफाल्ट मिक्स बोलते हैं या हॉट मिक्स बोलते हैं। तो ये जो डिफरेंट टाइप ऑफ मटेरियल हैं, ये किस सीक्वेंस में या किस ऑर्डर में आपको यूज करने होते हैं, ये हम इस क्रॉस सेक्शन की हेल्प से समझते हैं। देखिए सबसे नीचे का जो पार्ट है, सबसे नीचे का पार्ट हमारा होता है सब ग्रेड या एम्बैंकमेंट, जो कि हम जनरली मिट्टी या जो सिलेक्टेड सॉइल है, जो इम्प्रूव्ड सॉइल है, उससे हम एम्बैंकमेंट या सब ग्रेड का कंस्ट्रक्शन कर लेते हैं। जो कि सब ग्रेड और एम्बैंकमेंट का कंस्ट्रक्शन इसलिए करते हैं कि हमारा जो रोड है या जो सड़क है उसको एक फॉर्मेशन मिल जाए, उसको एक आधार मिल जाए, उसको एक बेस मिल जाए, फाउंडेशन मिल जाए, जिससे हम इसके ऊपर का सड़क का निर्माण कर सकें। तो सब ग्रेड या एम्बैंकमेंट कंस्ट्रक्शन करने के बाद हम इस पर करते हैं सब बेस कोर्स, जिसे आप जी एस बी भी बोलते हैं, ग्रेनुलर सब बेस भी आप इसको बोलते हैं। इसके बाद आता है हमारा ये जो आप लेयर देख रहे हैं, ये है हमारा बेस कोर्स। बेस कोर्स जैसे कि होता है W M M, W B M, ये हमारे जो है बेस कोर्स कहलाते हैं। बेस कोर्स बहुत ही इम्पोर्टेंट पार्ट होता है हमारी रोड में, क्योंकि जो रोड पर आने वाले मैक्सिमम लोड हैं, स्ट्रेसेस हैं, वो सारे बेस कोर्स ही बियर करता है। मैक्सिमम स्ट्रेसेस और लोड बेस कोर्स पर बियर होते हैं, इसलिए बेस कोर्स का इंटैक्ट होना और बेस कोर्स का आपके जो क्वालिटी स्पेसिफिकेशन है उसके अकॉर्डिंग इसका कंस्ट्रक्शन होना बहुत ही कंपलसरी है। इसलिए बेस कोर्स कंस्ट्रक्शन में आपको बिल्कुल लापरवाही नहीं करनी चाहिए। फिर इसके ऊपर हम चलते हैं, एक बेस कोर्स जैसे डब्ल्यू एम एम जो होता है फ्रेंड, तो ये हमारा नॉर्मल एग्रीगेट बेस कोर्स होता है, ठीक है।
अब बेस कोर्स को और इम्प्रूव करने के लिए हम क्या करते हैं, बिटुमिनस बेस कोर्स प्रोवाइड कराते हैं। बिटुमिनस बेस कोर्स जो कि हो सकता है हमारा बीएम हो सकता है, BITUMINOUS MACADEM या डेंस BITUMINOUS MACADEM. अब BITUMINOUS MACADEM और डेंस BITUMINOUS MACADEM कब यूज करने हैं ये समझिए। देखिए, जो low category to medium category traffic intensity वाले एरियाज हैं या जो रोड हैं जिन पर लो से मीडियम कैटेगरी का ट्रैफिक आने की पॉसिबिलिटी है, वहाँ पर हम BITUMINOUS MACADEM जनरली प्रोवाइड कराते हैं। BITUMINOUS MACADEM क्या होता है फ्रेंड, जो उसका जो ग्रेडिंग होता है और उसका जो मिक्सचर बनता है वो थोड़ा ओपन ग्रेडेड रहता है, उसके अंदर जो एयर वॉइड्स हैं वो डीबीएम की तुलना में थोड़े ज़्यादा होते हैं। इसलिए जो एयर वॉइड्स ज़्यादा होने के कारण उसके अंदर जो वाटर का पर्कुलेशन है वो डीबीएम की तुलना में ज़्यादा होता है। तो जो लो कैटेगरी से मीडियम कैटेगरी ट्रैफिक वाले जो रोड हैं वहाँ पर तो बीएम सूटेबल होता है, लेकिन जो हाई ट्रैफिक इंटेंसिटी वाले रोड हैं वहाँ पर हम BITUMINOUS MACADEM प्रोवाइड नहीं करते हैं। वहाँ पर हम प्रोवाइड करते हैं डेंस BITUMINOUS MACADEM, क्योंकि ये बीएम की तुलना में ज़्यादा डेंस होता है, ज़्यादा इंटैक्ट होता है और इसकी जो स्टेबिलिटी है वो भी BITUMINOUS MACADEM की तुलना में थोड़ी ज़्यादा होती है। अब बिटुमिनस बेस कोर्स का कंस्ट्रक्शन करने के बाद हम करते हैं सबसे टॉप लेयर, जो फिनिशिंग लेयर होती है वो कहलाती है हमारी बेयरिंग कोर्स। बेयरिंग कोर्स जिस पर हमारा जो ट्रैफिक का जो ट्रैफिक है या जो व्हीकल्स है उसका जो टायर है या जो भी ट्रैफिक वो डायरेक्ट इसके कनेक्शन में आता है। ये एक्सपोज सरफेस होती है, इस पर वेदरिंग का भी डायरेक्ट इफेक्ट पड़ता है, नेचुरल का भी जो भी मान लीजिए बर्फ़ गिर रही है, बारिश गिर रही है, जो धूप गिर रही है, वो डायरेक्ट हमारे बेयरिंग कोर्स की सरफेस पर आती है। और जो ट्रैफिक भी वो डायरेक्ट इसके मतलब टॉप जो एक्सपोज सरफेस है जिस पर हमारा ट्रैफिक मूवमेंट करेगा वो हमारी बेयरिंग कोर्स होती है। इसलिए जो बेयरिंग कोर्स है वो हमारा मैक्सिमम डेंसिटी वाला और क्लोज ग्रेडिंग वाला जो मटेरियल है वो हम इसमें यूज करते हैं, जो कि होता है हमारा जनरली BITUMINOUS CONCRETE का मटेरियल या एसडीबीसी का मटेरियल। अब इसमें टेक्निकल डिफरेंसेस क्या है ये हम आगे डिस्कस करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं हम बीएम या BITUMINOUS MACADEM. BITUMINOUS MACADEM और डीबीएम का जो सबसे बेसिक और सबसे जो इम्पोर्टेंट डिफरेंस है फ्रेंड वो है उसका ग्रेन या जो उसकी ग्रेडिंग जिसे आप बोलते हैं ग्रेडेशन जो है उसका वो सबसे ज़्यादा डिफरेंट होता है। ग्रेडेशन मीन्स आपको उसमें किस प्रकार का एग्रीगेट यूज करना है, किस साइज का एग्रीगेट यूज करना है, उसमें बिटुमिन कंटेंट क्या रखना है, ये जो डिफरेंट है वो डीबीएम और बीएम में सबसे ज़्यादा आपको ध्यान रखने वाली बात होती है। अब BITUMINOUS MACADEM में अगर देखा जाए तो यहाँ पर हमें टू टाइप्स की ग्रेडिंग दिए हुए होते हैं। जनरली हम जो BITUMINOUS MACADEM ग्रेड टू है वो हम फॉलो करते हैं, क्योंकि ग्रेडिंग टू का जो BITUMINOUS MACADEM है वो ग्रेडिंग वन के में BITUMINOUS MACADEM की तुलना में थोड़ा ज़्यादा डेंस होता है, ज़्यादा स्टेबल होता है। अब इसका जो ग्रेडेशन है फ्रेंड ये मोर्थ की टेबल 507 में आपको मिल जाएगा। पूरा टेबल में स्टडी करके आपको यहाँ बताने की ज़रूरत नहीं है।
और जो लेयर थिकनेस है, अगर आपकी लेयर थिकनेस eight to two hundred M M है, ठीक है, तो आपको ग्रेडिंग वन यूज में लेना है। और आपकी जो थिकनेस लेयर अगर fifty to seventy five M M है तो आपको नाइनटीन एम एम का BITUMINOUS MACADEM यूज करना है। जनरली होता क्या है, हम ग्रेड टू ही लेते हैं और जो हमारी जो लेयर थिकनेस है, मान लीजिए आपको hundred M M W M M करना है तो आप क्या करते हैं, फिफ्टी फिफ्टी एम एम की दो डब्ल्यू बी, दो बी एम की लेयर यहाँ पे कर लेते हैं। जनरली हम ग्रेडिंग वन को अवॉइड ही करते हैं और ग्रेडिंग टू को आप फॉलो करते हैं, क्योंकि ये ग्रेडिंग वन की तुलना में ज़्यादा इंटैक्ट, डेंस और स्टेबल होती है। और फिर जो दूसरा डिफरेंट है वो है फ्रेंड बिटुमिन कंटेंट का। ग्रेडिंग वन में बिटुमिन कंटेंट है जो एक स्टैंडर्डाइज बिटुमिन कंटेंट 3.3 है और ग्रेडिंग टू के लिए 3.4 है। ये जो बिटुमिन कंटेंट है फ्रेंड, ये 2.7 स्पेसिफिक ग्रेविटी को मान के, एग्रीगेट की जो स्पेसिफिक ग्रेविटी है वो 2.7 मान के इन्होंने लिया है। अगर आपकी स्पेसिफिक ग्रेविटी ज़्यादा है तो आप स्पेसिफिक ग्रेविटी से डिज़ाइन कर सकते हैं बिटुमिन कंटेंट, क्योंकि स्पेसिफिक ग्रेविटी अगर बढ़ेगी तो आपको जो बिटुमिन कंटेंट है वो आपको कम डालना है। और स्पेसिफिक ग्रेविटी अगर आपकी एग्रीगेट कम है, आपका एग्रीगेट पुअर क्वालिटी का है, तो उसमें बिटुमिन कंटेंट आपको ज़्यादा देना होगा। इसलिए जो बिटुमिन कंटेंट यहाँ पे दिए हुए हैं ये आपके फिक्स नहीं है, ये आपकी स्पेसिफिक ग्रेविटी पर डिपेंड होते हैं। अब फ्रेंड और BITUMINOUS MACADEM के बारे में बात बता दूं आपको, तो ये जो ओपन ग्रेडिंग होने के कारण क्या होता है, इसमें एयरबोर्ड्स ज़्यादा होते हैं। एयरबोर्ड्स अगर ज़्यादा रहेंगे तो हमारा जो पेमेंट है या जो एसफाल्ट पेमेंट है वो डेंस नहीं हो पाएगा। तो यदि मान लीजिए इस पर जब हैवी ट्रैफिक आ जाए, बहुत मतलब एक्सट्रीम हैवी ट्रैफिक जब इस पर रन करेगा तो इसमें सेटलमेंट आने की संभावनाएँ हो जाती हैं। इसलिए BITUMINOUS MACADEM को हम मीडियम टू हैवी कैटेगरी के जो रोड हैं वहाँ पर हम BITUMINOUS MACADEM को अवॉइड करते हैं, वहाँ पर हम डेंस BITUMINOUS MACADEM को प्रोवाइड कराते हैं। तो चलिए एक बार डीबीएम के बारे में भी स्टडी हम करते हैं। अब फ्रेंड डीबीएम को आप यहाँ डीबीएम के बारे में थोड़ा हम समझ लेते हैं। डीबीएम माने डेंस ग्रेडेड BITUMINOUS MACADEM. ये भी हमें दो टाइप का होता है, ग्रेडिंग वन एंड ग्रेडिंग टू। अब ये भी समझिए फ्रेंड, जो ग्रेडिंग टू है वो ग्रेडिंग वन की तुलना में थोड़ी ज़्यादा क्लोज है, ज़्यादा फाइनर है, यानी कि इसकी जो डेंसिटी और स्टेबिलिटी रहेगी वो ग्रेडिंग वन की तुलना में ज़्यादा रहेगी। थिकनेस 50 टू 75 mm स्पेसिफाइड है और जो नॉमिनल एग्रीगेट का साइज है, यानी जो मैक्सिमम एग्रीगेट साइज है वो ग्रेडिंग वन में 37.5 mm से अधिक नहीं होना चाहिए और ग्रेडिंग टू में 26.5 mm से अधिक नहीं होना चाहिए। यानी कि जो एग्रीगेट का साइज रहेगा मैक्सिमम वो 26.5 mm से नीचे का रहेगा ग्रेडिंग टू के लिए। और जो ग्रेडिंग टेबल है आपको मोर्थ टेबल नंबर 510 में आपको मिल जाएगा। और जो बिटुमिन कंटेंट है, जो एक आपको स्टैंडर्ड बिटुमिन कंटेंट दिया हुआ है वो ग्रेडिंग वन के लिए 4.0 और ग्रेडिंग टू के लिए 4.5% दिया हुआ है। इस 4.0 और 4.5 को आप एक मिड रेंज मान के इसके अगेंस्ट आप इसकी मार्शल डिजाइन कीजिए और फिर जो बिटुमिन कंटेंट, बिटुमिन कंटेंट जो आपकी optimum stability, optimum air voids, optimum specific bulk density, आपकी जो स्पेसिफिक बल्क ग्रेविटी और जो भी आपके दूसरे पैरामीटर हैं जिनको मैं आगे आपको बता देता हूँ, वो सारे पैरामीटर को आप कैलकुलेट करके जो bitumen content, optimum bitumen content आपका आता है वो बिटुमिन कंटेंट आपको आगे ट्रायल में लेना चाहिए। तो और क्या क्या पैरामीटर्स हैं डेंस BITUMINOUS MACADEM के, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। फ्रेंड टेबल नंबर 511 मोर्थ के टेबल नंबर 511 को हम स्टडी करते हैं। तो यहाँ पे डेंस ग्रेडेड BITUMINOUS MACADEM की जब मार्शल डिज़ाइन आप करेंगे तो आपको क्या क्या बातें ध्यान रखनी है, क्या पैरामीटर्स आपको चाहिए हैं जो आप BITUMINOUS MACADEM का कंस्ट्रक्शन करेंगे। तो मार्शल डिज़ाइन में आपको एक लैब ट्रायल करना होता है और देखना होता है कि जो पैरामीटर्स हमें या जो नॉर्म्स, जो कंडीशंस हमें चाहिए हैं वो हमारी फुलफिल हो रही हैं नहीं हो रही हैं। जैसे हम मान लेते हैं मार्शल स्टेबिलिटी टेस्ट कर रहे हैं या मार्शल स्टेबिलिटी का डिज़ाइन कर रहे हैं हम फ्रेंड, तो 75 ब्लोज ऑन ईच स्पेसिमेन, यानी दोनों साइड जो है 75 ब्लोज आपको डीबीएम की मार्शल जब डिज़ाइन करेंगे आप तब आपको लगाने हैं। और मिनिमम स्टेबिलिटी, मिनिमम स्टेबिलिटी आपको कितनी चाहिए, अगर विस्कोसिटी ग्रेड बिटुमिन है तो 9.0 किलो न्यूटन, मॉडिफाइड बिटुमिन है तो 12.0 किलो न्यूटन हॉट क्लाइमेट के लिए, और अगर कोल्ड क्लाइमेट है तो 10.0 किलो न्यूटन। मार्शल फ्लो यानी फ्लो वैल्यू आपकी होनी चाहिए 2 टू 4 एम एम हॉट क्लाइमेट के लिए 2.5 से 4 एम एम और कोल्ड क्लाइमेट के लिए 3.5 से 5 एम एम जब आप मॉडिफाइड बिटुमिन का यूज करते हैं। जनरली आजकल हमारा विस्कोसिटी ग्रेड, बीजी ग्रेड ही बिटुमिन यूज किया जाता है, इसलिए आप ये जो पैरामीटर्स देख रहे हैं ये आपको फुलफिल हो जाने चाहिए। एयर वॉइड्स, एयर वॉइड्स का फ्रेंड बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है, क्योंकि एयर वॉइड्स जो आपके पेमेंट होती है, वो पेमेंट की जब क्लाइमेट कंडीशन के अगेंस्ट क्या होता है, अगर उसमें एयर वॉइड्स, एयर वॉइड्स में जो आपने डीबीएम या बीएम की जो लेयर आपने की है उसकी आपको 100% कॉम्पैक्शन नहीं करना होता है। जो हमारी थ्योरेटिकल मैक्सिमम स्पेसिफिक ग्रेविटी है उसका 100% कॉम्पैक्शन आपको नहीं करना है, ठीक है। उसमें कुछ आपको एयर वॉइड्स छोड़ने होते हैं। एयर वॉइड्स क्या करते हैं फ्रेंड, जब गर्मी होती है फ्रेंड तो गर्मी में क्या होता है, जो हमारा बिटुमिन है वो बिटुमिन ब्लीडिंग करने लगता है। ब्लीडिंग कब करेगा, अगर जो उसके एयर वॉइड्स हैं वो एयर वॉइड्स उसके ख़त्म हो जाते हैं, आप उसमें एयर वॉइड्स नहीं छोड़ते हैं तो एयर वॉइड्स ना होने के कारण जो हमारा बिटुमिन है वो ब्लीड होने लगता है। और अगर आप एयर वॉइड्स ज़्यादा छोड़ देंगे तो उससे क्या होगा, हमारी फ्लो वैल्यू बढ़ने के कारण जो हमारी पेमेंट है वो पेमेंट हमारी फ्लो हो जाएगी, वो फैल जाएगी, ठीक है, उसमें रट्स आने लग जाएंगे। तो इसलिए आपको जो एयर वॉइड्स हैं उसकी जो स्पेसिफाइड वैल्यू है थ्री टू फाइव परसेंट, ये आपको मेंटेन करके रखनी होती है। इस ये डी बी एम में तो ईजिली मेंटेन हो जाती है, लेकिन जो BITUMINOUS MACADEM है उसमें मेंटेन नहीं हो पाती है। Percent voids filled with bitumen sixty five to seventy five, coating of aggregate particle यानी जो स्ट्रिपिंग है, स्ट्रिपिंग फाइव परसेंट से अधिक नहीं होनी चाहिए, यानी कि मिनिमम नाइन्टी फाइव परसेंट हमारा जो एग्रीगेट है वो कोटेड हो जाना चाहिए। ओके फ्रेंड, तो ये डी बी एम की मार्शल डिज़ाइन के बारे में कुछ बेसिक जानकारी आपको मैंने दे दी है। अब हम आगे बढ़ते हैं और डिस्कस करते हैं एच डी बी सी के बारे में। फ्रेंड, जिस प्रकार से डी बी एम और बी एम का फ़र्क है, डी बी एम डेंस होता है, बी एम उससे कम डेंस होता है, उसमें एयर वॉइड्स ज़्यादा होते हैं। तो इसी प्रकार से जो BITUMINOUS CONCRETE है और जो सेमी डेंस BITUMINOUS CONCRETE है उसमें भी यही डिफरेंट है। जो BITUMINOUS CONCRETE हमारी मोस्टली डेंस BITUMINOUS मिक्सचर है और एच डी बी सी उससे थोड़ा कम डेंस BITUMINOUS मिक्सचर है। तो अगर आपने जहाँ पे बी एम किया है तो वहाँ पर आप H D B C provide करा दे करा सकते हैं या डी बी एम के ऊपर भी एच डी बी सी प्रोवाइड करा सकते हैं, लेकिन फॉर पर आपके जो ड्यूरेबिलिटी रीजन के कारण, जो रोड की ड्यूरेबिलिटी रीजन के कारण हमें क्या करना है, जो डी बी एम किया है हमने उस पर बी सी प्रोवाइड किया जाता है, क्योंकि B C H D B C की तुलना में ज़्यादा ड्यूरेबल, इंटैक्ट और ज़्यादा स्टेबल हमारी BITUMINOUS पेमेंट होती है। अब एच डी बी सी का भी अगर डिफरेंस देखा जाए फ्रेंड, तो यहाँ पर भी जो बेसिक डिफरेंस है वो है इसके ग्रेडेशन को लेकर, ठीक है। ग्रेडेशन क्या है हमारा, ग्रेडिंग टू टाइप के ग्रेडेशन दिए हुए हैं और नॉमिनल एग्रीगेट साइज है ग्रेडिंग वन में थर्टीन एम एम और ग्रेडिंग टू में है ten M M. Layer thickness grading one में thirty five to forty M M और ग्रेडिंग टू में है twenty five to thirty M M. Sieve size आप इस प्रकार से फॉलो कीजिए और जो परसेंटेज पासिंग है वो आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, ठीक है। ये टेबल भी आपको मोर्थ में ईजिली मिल जाएगी। बिटुमिन कंटेंट ग्रेडिंग वन के लिए है फोर पॉइंट फाइव परसेंट और ग्रेडिंग टू के लिए है फाइव पॉइंट जीरो परसेंट। अब आगे बढ़ते हैं, हम डिस्कस करते हैं BITUMINOUS CONCRETE के बारे में। BITUMINOUS CONCRETE ये भी आपके टू टाइप ग्रेडिंग है। जनरली जो सेकंड टाइप ग्रेडिंग है वो ग्रेडिंग वन की तुलना में ज़्यादा डेंस स्टेबल है, इसलिए हम ग्रेडिंग टू मैक्सिमम हमारे यूज में की जाती है। इसके लिए जो एग्रीगेट का नॉमिनल साइज है वो thirteen point two M M maximum है, यानी कि जो इसमें एग्रीगेट आप यूज करेंगे, जो स्टोन या जो जिसे आप गिट्टी बोलते हैं, वो गिट्टी आपकी thirteen point two M M से ऊपर की नहीं होनी चाहिए, ठीक है। ये नॉमिनल साइज आपका यहाँ पर है। लेयर थिकनेस ग्रेडिंग वन के लिए है फिफ्टी एम एम, ग्रेडिंग टू के लिए thirty to forty M M. Sieve order आपको मोर्थ के टेबल नंबर फाइव हंड्रेड एंड सेवेंटी में मिल जाएगा। बिटुमिन कंटेंट ग्रेडिंग वन के लिए है फाइव पॉइंट टू परसेंट और ग्रेडिंग टू के लिए है फाइव पॉइंट फोर परसेंट। इस बिटुमिन कंटेंट को आपको इस बिटुमिन कंटेंट की अगेंस्ट आपको मार्शल आपको मार्शल डिजाइन करनी है और उस पर जो ऑप्टिमम बिटुमिन कंटेंट आएगा वही आपको आगे ट्रायल में लेके चलना है फ्रेंड। और फ्रेंड जनरली करना क्या है हमें, आप इसका ये कंसेप्ट समझ लीजिए। जनरली आपको यही करना है, जो आपके heavy traffic heavy traffic intensity वाले जो रोड हैं वहाँ पर आपको डीबीएम और BITUMINOUS CONCRETE ही मैक्सिमम प्रोवाइड करनी है, क्योंकि ये जो अभी तक का अवेलेबल, जो अभी तक का मोस्ट ड्यूरेबल और जो स्टैंडर्डाइज्ड एसफाल्ट पेमेंट है वो डीबीएम और BITUMINOUS CONCRETE है। इससे और ज़्यादा इम्प्रूव्ड या और ज़्यादा जो ड्यूरेबल कोई भी एसफाल्ट पेमेंट अभी तक हमारी स्टडी में नहीं है। तो डीबीएम और बीसी ही जो मोस्ट ड्यूरेबल, मोस्ट जो ट्रायल किए गए हैं, जो सक्सेसफुल हैं BITUMINOUS पेमेंट, वो हमारे डीबीएम और बीसी हैं। इसलिए आपको डीबीएम बीसी जनरली यूज करना है। और अगर लो कैटेगरी और mid category, low traffic category and mid traffic category वाली जो रोड है वहाँ पर आपको बीएम और उसके ऊपर एच डी बी सी भी प्रोवाइड करते हैं। जनरली बी एम के ऊपर ओ जी पी सी और सील कोट कर देते हैं, अगर आप चाहें तो BITUMINOUS CONCRETE भी करते हैं। ये आपको जो सारी क्रॉस सेक्शन हैं या जो आपको क्या करना है क्या नहीं करना, ये आपके डीपीआर में आपको मेंशन जरूर किया होता है, इसलिए आप एक बार डीपीआर को ज़रूर स्टडी कर लीजिएगा। ठीक है फ्रेंड, तो आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। कमेंट करके बताइएगा, वीडियो को शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और टेलीग्राम पर भी हमें जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। फिर से मिलेंगे आपसे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए good bye, tata and take care.